Hello everyone, let's talk about PCR and its type. So PCR होता क्या है? PCR होता है पॉलीमरेज चेन रिएक्शन। ये एक ऐसी टेक्निक है जिसके अंदर हम एक स्पेसिफिक डीएनए सीक्वेंस की मल्टीपल कॉपीज़ बना सकते हैं। और ये टेक्निक डेवलप की थी कैरी म्यूलिस ने इन 1983, जो कि एक अमेरिकन बायोकेमिस्ट थे। PCR से हम ना मल्टीपल्स को मिलियंस ऑफ कॉपीज़ बना सकते हैं एक स्मॉल डीएनए फ्रेगमेंट्स की, चाहे वो अननोन डीएनए सीक्वेंस ही क्यों ना हो, ताकि उसे हम डिटरमाइन कर सकें, फोरेंसिक्स में यूज़ कर सकें। और इसके, इसे हम molecular_biology और बायो, बायोटेक्नोलॉजी में भी यूज़ कर सकते हैं उन लैब्स में वर्क के लिए। तो प्रिंसिपल देखते हैं PCR का। PCR एक एंजाइमेटिक रेप्लिकेशन टेक्निक है जो डीएनए के सीक्वेंस को एम्पलीफाई करती है और इसकी मल्टीपल कॉपीज़ बनाते हैं। DNA polymerase synthesize new strand of DNA complementary to the template strand. तो यहाँ पर ये कहा गया है कि जो एक डीएनए का सीक्वेंस है उसकी ही कॉम्प्लीमेंट्री, मतलब, उसकी कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस जो है वो क्रिएट कर देता है PCR. तो इसके स्टेप देखते हैं। <clears throat> तो जो डीएनए है, PCR है, उसमें तीन स्टेप होते हैं, डीनेचुरेशन, एनेलिंग और एक्सटेंशन। जो डीएनए का सीक्वेंस है उसको फर्स्टली डीनेचर किया जाता है इन 94 टू 96 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पे। डीनेचर होने से ना वो सेपरेट हो जाता है। देन एनेलिंग, एनेलिंग करते हैं हम माइनस सिक्सटी एट डिग्री सेल्सियस पे, और देन हम एक्सटेंशन करते हैं एट 72 डिग्री सेल्सियस पे। एक्सटेंशन, एक्सटेंशन से जो है वो डी एन टी पीज ऐड किए जाते हैं कॉम्प्लीमेंट्री, जिससे नया स्ट्रैंड क्रिएट हो जाता है थ्री प्राइम एंड पे। तो डीनेचुरेशन क्या होता है, जो, जो टू स्ट्रैंड है वो सेपरेट हो जाते हैं। एनेलिंग में जो है वो प्राइमर, जो annealing of primer to each strand is carried out, तो और सेपरेट हो जाता है, मतलब तो उसको थ्री प्राइम ओ एच पे जुड़ने के लिए। एक्सटेंशन देखते हैं। एक्सटेंशन जो है उसमें हम डी एन टी पीज ऐड करते हैं कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस से at the three prime end, और ये सिक्सटी एट डिग्री सेल्सियस से सेवेंटी टू डिग्री सेल्सियस पे होता है। देन स्टेप देखते हैं। तो ये जो है वो, जो PCR है वो 20 से 30 मिनट में मल्टीपल कॉपीज़ बना जा, बना देता है इन ऑटोमेटेड थर्मोसाइक्लर में। तो इस, जो PCR है उसके, उसका फॉर्मूला है amplification is equal to two N. Here two N is, N is the number of PCR cycles. तो PCR से हम डिजायर्ड डीएनए को एम्पलीफाई कर सकते हैं, वैल्यूएबल और हाईली स्पेसिफिक डीएनए को या फिर सेंसिटिव डीएनए को एम्पलीफाई कर सकते हैं। ये एक वाइडली यूज़ टेक्निक है जो क्लिनिकल मेडिकल साइंस में यूज़ की गई है। तो डायग्नोस करने के लिए, फोरेंसिक साइंस के लिए, डीएनए फिंगरप्रिंट के लिए, इवोल्यूशनरी बायोलॉजी के लिए भी हमने इसे यूज़ किया हुआ है। तो इसके टाइप्स देखते हैं। इसके टाइप्स है real PCR, nested PCR, multiplex PCR और quantitative PCR and arbitrary primed PCR. तो फर्स्ट हम रियल टाइम PCR देखते हैं। रियल टाइम PCR में क्या कॉमनली यूज़ किया जाता है फॉर जीन एक्सप्रेशन के लिए। ये एक सेंसिटिव सेंसिटिव प्रोसेस है माइक्रोएसे से, जिसमें हम स्मॉल चेंजेस इन एक्सप्रेशन करते हैं, but require more input in RNA and is less adapted to high throughput studies. इससे हम एक स्मॉल सबसेट्स ऑफ डीएनए को भी एम्पलीफाई कर सकते हैं। Then nested PCR. Nested PCR क्या करता है, वो डिज़ाइन किया गया था इम्प्रूव सेंसिटिविटी और स्पेसिफिसिटी के लिए उसे उसे इम्प्रूव किया गया था। जो मल्टीप्लेक्स PCR है उसमें क्या करते हैं, जो सेवरल डिफरेंट डीएनए सीक्वेंस है उसको उसको मल्टीपल मल्टीपल प्राइमर्स में एक ट्यूब के अंदर एम्पलीफाई किया जाता है। Then quantitative PCR, ये PCR को हम रियल टाइम PCR भी कह सकते हैं। इसके अंदर जो है वो coupled amplification of target DNA sequence किया जाता है quantification of concentration of DNA species के साथ। तो इसमें हम क्या करते हैं, एम्पलीफाई करते हैं टारगेट डीएनए को जिसकी हम क्वांटिफिकेशन करते हैं। आर्बिट्रेरी प्राइमर PCR, तो इसमें क्या करते हैं, इसमें इसे हम यूज़ करते हैं डिटेक्ट करने के लिए changes in the gene expression. अगर कोई भी उस पर्टिकुलर जीन में कोई भी एक्सप्रेशन चेंज कर रहा कर हो रहा है तो हम उसे देख सकते हैं, उसे एम्पलीफाई कर सकते हैं, उसे अल्टर कर सकते हैं। और इस स्टडी में हम डिटेक्ट कर सकते हैं या मॉडिफिकेशन कर सकते हैं एमआरएनए एक्सप्रेशन के अंदर। इसकी एप्लीकेशन क्या है, इसकी इसकी एप्लीकेशन है कि हम इससे मिलियंस ऑफ कॉपीज़ बना सकते हैं डीएनए सीक्वेंस की। और इस और इसकी एप्लीकेशन से हम इसे फोरेंसिक साइंस में यूज़ कर सकते हैं, रिसर्च लेबोरेटरी में यूज़ कर सकते हैं, डायग्नोस्टिक के लिए यूज़ कर सकते हैं और मल्टीपल कॉपीज़ बनाने के लिए एम्पलीफाई कर सकते हैं स्पेसिफिक डीएनए सीक्वेंस को। That's it, thank you so much.